Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, सर्दी का मौसम चल रहा है, ऐसे में Fever, खांसी, जुकाम की समस्या बहुत अधिक हो जाती है। और ऐसा नहीं कि बच्चों को ही Fever हो जाता है, लेकिन माओ को अगर Fever हो जाए और वो बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में इसके बारे में पूरी जानकारी लेकर आई हूँ और उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए, अगर आप पहली बार माँ बनी हैं तो बहुत सारी चीज़ों में आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही होता है कि अगर आपका बच्चा छः महीने से अभी छोटा है और केवल वो आपके Breastfeeding पर डिपेंड है और आपको अगर Fever हो जाता है तब आप अपने बच्चे को दूध पिलाएं या फिर ना पिलाएं। देखिए, Breastfeeding के दौरान अगर आपको हल्का Fever है या थोड़ा Fever है, तीन दिन तक अगर Fever रहता है और उसमें आप पैरासीटामोल का सेवन करती हैं तो ऐसे में आप अपने बच्चे को दूध पिला सकती हैं, क्योंकि पैरासीटामोल का सेवन करना Breastfeeding के दौरान नॉर्मल माना गया है, सेफ़ माना गया है बच्चे को, क्योंकि आपका जो बच्चा अगर आपका ब्रेस्ट फीड करता है और आप इसका सेवन करती हैं तो बच्चे को भी संक्रमण या किसी तरह के बैक्टीरिया इन्फेक्शन से बचने में सहायता मिलती है। लेकिन अगर आपको किसी तरह की और बीमारी है जिसका लगातार आपको दवाइयों का सेवन करना पड़ रहा है, तब आपको बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं कराना है। कराना है तो अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार ही कराना है। जब आप अपने बच्चे को फीड ना कर, करा पाए तो आपको क्या करना है? देखिए, अगर आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं करा पा रही हैं तो आप ऐसे में क्या कर सकती हैं कि क्योंकि ब्रेस्ट में मिल्क प्रोड्यूस होता रहता है जिसके कारण ब्रेस्ट में पेन होने लगता है, तो आप पंप का इस्तेमाल करके ब्रेस्ट मिल्क निकाल सकती हैं और उसको फेंक सकती हैं। उसको ब्रेस्ट मिल्क को आप अपने बच्चे को ना पिलाएं। जब आप थोड़ा सा ठीक महसूस करें और आपकी दवाइयाँ कम हो जाएं और आपके डॉक्टर आपको कहें कि अब आप अपने बच्चे को फीड करा सकते हैं, तो दोबारा से आप अपने बच्चे को फीड कराना स्टार्ट कर दें। पंप एंड डंप जिसको हम कहते हैं कि पंप से आप दूध निकालें और उसको फिर आप डाल दीजिए। ऐसा कहा जाता है कि अगर आप ब्रेस्ट मिल्क नहीं निकालते हैं या फिर मैं कहूँ कि ऐसा होता ही है, तो आपकी जो ब्रेस्ट है बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती हैं, उनमें गांठें पड़ जाती हैं और दर्द होने लगता है। ब्रेस्ट में मिल्क बहुत अधिक प्रोड्यूस होने के कारण भी आपके ब्रेस्ट में इन्फेक्शन हो सकता है। तो हमेशा आप पंप का इस्तेमाल इस तरीके से कीजिए और हल्के Fever में और Fever में भी आप अपने बच्चे को पंप की सहायता से मिल्क निकाल कर पिला सकती हैं, जिससे कि आपका बच्चा आपके बॉडी टच में भी नहीं आएगा और किसी तरह का बैक्टीरियल या संक्रमण इन्फेक्शन आपके बच्चे को भी नहीं होगा।
बस आपको रखनी होंगी कुछ सावधानियाँ, जैसे कि बार बार अपने हाथ साबुन और गर्म पानी से धोएं, छींकते और खांसते हुए अपने मुंह पर टिश्यू रखें, इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को सीधे कूड़ेदान में डालें और गंदे रुमाल को धोने के लिए डालें। शिशु को अगर आपका बोतल आप उसको दे रहे हैं तो उसके निप्पल को ज़्यादा टच ना करें। बीमार होने पर अपने बच्चे को चेहरे पर आपको किस नहीं करना है। अब आप ठीक, जब आप ठीक हो जाती हैं उसके बाद ही आप अपने बच्चे को खूब सारा प्यार करें। जब आपको बुखार हो या आप बीमार हो तो खूब सारा पानी पिएं और हेल्दी फूड खाएं। इससे आपकी दूध की आपूर्ति बनी रहेगी और आपके शरीर को बीमारी से उबरने में भी मदद मिलेगी, क्योंकि अगर आप ब्रेस्ट फीड भी करा रहे हैं और हेल्दी डाइट भी नहीं लेते हैं तो आपका क्या होगा कि आपकी बॉडी जल्दी रिकवर नहीं हो पाएगी, आपकी रिकवरी बहुत धीरे हो जाएगी और आपको कमजोरी आ जाएगी। तो थोड़ा सा डाइट लेते रहें। अब क्वेश्चन आता है कि हम डाइट में ऐसा क्या लें। देखिए, आप सूजी की खीर बनाकर खा सकते हैं, दूध का दलिया बनाकर खा सकते हैं, नमकीन दलिया, मूंग दाल और दलिए की खिचड़ी बनाकर आप खा सकते हैं। कुछ फ्रूट्स का सेवन कर सकते हैं, जैसे कि चीकू आप खा सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ हेल्दी फूड अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, जिससे कि आपकी बॉडी को रिकवर होने में मदद मिले। और अगर आपकी डिलीवरी हाल ही में हुई है, एक आध महीना में हुई है, तो थोड़ा मखाना आप खा सकते हैं या फिर ऐसी हेल्दी हेल्दी चीज़ें आप खाइए जिससे कि बॉडी को ताकत भी मिले। ऐसा आपको ज़रूर करना है। और अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर है तो फिर तो कोई परेशानी की बात नहीं होती है, क्योंकि छः महीने से बड़े बच्चे को कहीं ना कहीं हम काउ मिल्क देने लगते हैं, बच्चा हार्ड फूड खाने लगता है, दाल का पानी, एप्पल प्यूरी, आपका बच्चा इन सारी चीज़ों को खाने लगता है, तो आपका बच्चा आपके दूध पर बहुत अधिक डिपेंड नहीं होता है। लेकिन छः महीने से छोटे बच्चे को अगर आपको कुछ ऐसी बीमारी है या फिर ऐसी कोई परेशानी हो गई है जिसमें आपको बहुत अधिक दवाइयों का सेवन करना पड़ रहा है, और तो ऐसे में आप अपने बच्चे को फार्मूला मिल्क दे सकते हैं, जो थोड़े समय के लिए आप बच्चे को पिलाइए, जिससे कि आपके बच्चे की हेल्थ पर कोई भी इफ़ेक्ट ना हो। अब उन लोगों के लिए जो बिल्कुल न्यूबॉर्न उनके बेबी हैं और उनको Fever हो जाता है तो क्या वो Breastfeeding करा सकते हैं? देखिए, नवजात बच्चे के लिए माँ का दूध ही सब कुछ होता है। जन्म के कुछ महीने तक एक बच्चा बिल्कुल माँ के दूध पर रहता है, लेकिन बात आती है कि अगर दवाइयों का सेवन कर रहे हैं तो वो घुल कर बच्चे तक जाती है, दूध के जरिए आपके बच्चे के पेट तक पहुंच जाती है। तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। देखिए, जो आपका Breastfeeding होता है उससे ना केवल बच्चे की जो इम्यून सिस्टम है वो मजबूत होता है, जबकि बच्चा किसी भी तरह के संक्रमण से लड़ता है केवल माँ के दूध से। अगर आपका शिशु बीमार पड़ता भी है तो माँ के दूध में मौजूद एंटीबायोटिक गुण, या मैं कहूँ रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है, बच्चे को ये जो बीमारी है उससे लड़ने की ताकत देती है।
तो अगर किसी माँ को बुखार हो तब भी आप अपने बच्चे को ज़रूर Breastfeeding कराएं। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको अपनी तरफ से कोई भी दवाई का सेवन नहीं करना है, डॉक्टर से संपर्क करके तभी किसी दवाई का आपको सेवन करना है। क्योंकि क्या होता है ना कि कुछ दवाइयों का सेवन करने से उसका जो असर है आपके बच्चे पर भी होता है, खासकर एस्प्रिन जो खून को पतला करने की दवाई होती है उसका सेवन बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। ऐसा इसलिए ये दूध के ज़रिए आपके बच्चे तक पहुंचकर उसके लिए परेशानी पैदा कर सकती है। आप कुछ घरेलू उपाय अपना सकते हैं। आप चाहें तो डॉक्टर के पास जाकर बाज़ार से दवाइयाँ लेने की जगह घरेलू उपाय अपना सकते हैं, जैसे कि अदरक, तुलसी, शहद से काढ़ा बनाकर बच्चे पर दूध, जैसे कि अदरक, तुलसी, शहद से काढ़ा बनाकर आप ले सकते हैं। इससे आपके बच्चे के दूध पर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।